देखिए, इस वाली फॉर्मेशन को अभी हम कवर करेंगे, racks line formation. Basically last week भी हमने जो चीज़ आपको बताई थी 915 और 325 लोअर टाइम फ्रेम के लिए थी, एंड ये वाली भी जो फॉर्मेशन है हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर ही यूज़ करते हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर ही इसकी रीडिंग्स होंगी एंड लोअर टाइम फ्रेम पर ही इसका यूज़ होगा। इसका यूज़ कब कब करना और क्यों करना होता है, किन बेसिस पर इसका यूज़ करते हैं। सबसे पहले तो स्विंग आइडेंटिफिकेशन के लिए इसका यूज़ करते हैं, स्विंग आइडेंटिफाई करने के लिए। दूसरा, क्योंकि स्विंग आइडेंटिफाई करना होगा इसलिए इसका यूज़ हम लोग स्टॉप लॉस, एसएल आइडेंटिफिकेशन, दूसरा एंट्री आइडेंटिफिकेशन, ये हो गया। और एक बेसिक जो लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग है उसके लिए इंफॉर्मेशन का यूज़ करना। कुल मिलाकर के काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मेशन है। कुछ हम इसके नियम लिखेंगे पहले, rule of this rule like कि ये फॉर्मेशन पहली चीज़ तो कितने कैंडल्स से मिलकर के बनती है, तो total 3 candles we will use, 3 candles हम लोग इसके अंदर यूज करेंगे। इन तीनों कैंडल्स का अपना नेचर कैसा होता है। फर्स्ट कैंडल हमेशा किसी भी फॉर्मेशन की फर्स्ट वाली कैंडल नॉर्मल रहती है। उस फर्स्ट वाली कैंडल की जो इंपॉर्टेंस होती है वो डिपेंड करती है सेकंड वाली कैंडल के ऊपर। सेकंड कैंडल जिस तरह की हमें चाहिए उसके बाद में पता चलता है कि हाँ फर्स्ट वाली कैंडल हमारी इंपॉर्टेंट है या नहीं। फर्स्ट कैंडल नॉर्मली नॉर्मल ही होती है किसी भी फॉर्मेशन की। इसमें भी फर्स्ट वाली जो अपनी कैंडल होगी शुड बी ग्रीन, ठीक है, first candle should be green. अब सेकंड, ये ग्रीन और रेड कैसी भी हो सकती है, बट इसके अंदर जो एक चीज कंपलसरी होती है, जरूरी होती है, विच इज रिजेक्शन। ये जरूरी होता है। अभी रिजेक्शन को कैसे देखते हैं, सिंपल से कोई भी एक विक हमें रिजेक्शन चाहिए होता है, ओके। अच्छा, third candle, first candle green, second candle green, हाँ थर्ड कैंडल हमारी हो गया, third candle should be red. ये तीन कैंडल्स हम लोग लेंगे। ये सिर्फ एक फॉर्मेशन हमने ड्रॉ किया है। आप इसको एक स्विंग हाई पर भी यूज कर सकते हो, क्योंकि ग्रीन कैंडल फर्स्ट वाली एक, एक, एक तरह का ये स्विंग हाई दे देगा इस तरह की। अब अगर दूसरी वाली फॉर्मेशन बनाओगे तो वो भी जो सेकंड फॉर्मेशन इसके जस्ट अपोजिट, जो फर्स्ट कैंडल है, first candle should be red, ठीक है, सेकंड कैंडल ग्रीन या फिर रेड, कैसी भी हो सकती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है सेकंड वाली कैंडल का मेरा रिजेक्शन। इसके बाद में third, third candle should be red, ये होगी ग्रीन। ये दो फॉर्मेशन बनी, ये दो फॉर्मेशन हो गए। इन दोनों ही फॉर्मेशन में एक जो कॉमन चीज होगी, always you will find this formation with valid swing highs and swing lows. जो एक बात हमेशा याद रखना, कोई भी फॉर्मेशन हम चाहे तो अभी पढ़ा रहे हैं, पहले पढ़ा चुके हैं, अभी आगे हम जितनी भी फॉर्मेशन आपको पढ़ाएंगे, so formation are just tools. Formation सिर्फ एक तरह का टूल है। इस वजह से फॉर्मेशंस, अ, Formation is, formations are not supreme, our levels are. ये जो लास्ट की तीन चीजें हमने लिखी है ना, इस पर थोड़ा सा गौर करो। Always we will find this formation with valid swing highs and swing lows. ये पूरी तरह से कोरिलेट है बात हमारी। Formations are just tools. Formation एक तरह का टूल है, फॉर्मेशन सुप्रीम नहीं है। फॉर्मेशन सुप्रीम नहीं है का मतलब ये हुआ कि किसी भी फॉर्मेशन के ऊपर ही हम पूरी तरह से डिपेंड नहीं रहते। उन फॉर्मेशंस के थ्रू जो हमारे लेवल्स निकलेंगे वो लेवल इंपॉर्टेंट होते हैं। अब ये लेवल्स हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि कोई भी लेवल हमारा सही है या नहीं। देखो, कोई भी लाइन आप ड्रॉ करो, वैसे तो हम लोग, अ, किसी भी, अ, जो आपका ट्रेंड लाइन होती है उसका यूज़ नहीं ले, अ, करते। बेसिकली हमें चाहिए हम सपोर्ट्स आइडेंटिफाई करते हुए ही काम करेंगे, कभी भी स्विंग्स आइडेंटिफाई नहीं कि हमने कोई भी एक, अ, इस तरह का ट्रेंड लाइन ले ली, चाहे तो ट्रेंड लाइन का हाई या फिर, अ, लो, हम लोग इसे वैलिड नहीं मानते। ऑलवेज इन फॉर्मेशंस का यूज़ करेंगे इस वाले स्विंग का। एक ऐसा एरिया फॉर्मेशन के थ्रू हमें एक ऐसा एरिया चाहिए जिस एरिया पर मार्केट बिल्कुल इसी तरह से रिएक्ट करते हुए दिखाई दे, लेवल पर प्राइस रुके आकर के, रुकना चाहिए, उसे रुकना चाहिए। ठीक, इस ड्राइंग से और ये जो हमने ऊपर लिखा हुआ है इनका क्या, क्यों कुछ कोरिलेशन है पूरी तरह से। देखो जो अभी हमने बात आपसे कही ना कि लेवल्स आर नॉट सुप्रीम, उन लेवल्स के थ्रू जो एरिया निकलेगा ना वो सुप्रीम है। अब मान लो कि कोई आपका जो लेवल है, सॉरी जो आपकी फॉर्मेशन है, वो फॉर्मेशन बन रही है इस जगह पर, यहाँ पर, तो क्या ये फॉर्मेशन वैलिड है? नहीं, ये इनवैलिड फॉर्मेशन है। फॉर्मेशन यहाँ पर बन रही तो क्या ये वैलिड है? नहीं, ये भी इनवैलिड है। यहाँ पर बन रही तो क्या ये वैलिड है? नहीं, ये भी वैलिड नहीं है। ना तो यहाँ पर ये वैलिड है, ना तो यहाँ पर ये वैलिड है। तो वैलिड ये कहाँ पर है? यहाँ पर वैलिड क्यों नहीं है? क्योंकि ये हमें स्विंग पर नहीं पहुंचा रही। अगर इस जगह पर कोई फॉर्मेशन बनेगी तो वो वैलिड रहेगी, क्योंकि फॉर्मेशन ने हमें एक सही जगह पर पहुंचाया। उसी तरह से ये एरिया भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उस फॉर्मेशन ने हमें एक सही पॉइंट पर पहुंचाया। फॉर्मेशन का काम यही है, आपको एक सही जगह पर पहुंचाना है। क्या हम सही प्लेस पर हैं या नहीं, ये हमें आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। ये आइडेंटिफाई करने का तरीका क्या है? नेकेड आइज एनालिसिस। जब हम एरिया अपना ड्रॉ कर देना तो उस ड्राइंग के पास में देखो कि प्राइस कितनी अच्छी तरह से मूव कर रहा है, कितना स्पेसिफिक पॉइंट पर वो आकर के रुका हुआ है। नेकेड आइज एनालिसिस करो, ये फॉर्मेशन क्या करेंगे, ये थोड़ी बहुत मदद कर देंगे, थोड़ी बहुत मदद कर देंगे उस जगह तक पहुंचने में। लेकिन उन फॉर्मेशंस को ही सुप्रीम मत मान लेना कि जहां भी देखिए फॉर्मेशन हम तो जाएंगे ट्रेड करने। ओके, ये फॉर्मेशंस की वैल्यू है और यही उसकी वैलिडिटी है। हमेशा हम फॉर्मेशंस के ऊपर डिपेंड नहीं होते, ब्लाइंड ट्रस्ट नहीं करते उसके ऊपर। अब देखिए यहाँ पर ये जो चीज़ें हमने लिखी एक एक करके हम सारी फॉर्मेशन हम ड्रॉ करेंगे आपके सामने। दो फॉर्मेशंस यहाँ पर हमने लिखी हुई है, अभी दोनों फॉर्मेशन बनाएंगे।
फर्स्ट फॉर्मेशन जो है, first candle should be green, ठीक है, ये आपकी फर्स्ट कैंडल नहीं फर्स्ट फॉर्मेशन, ये नोट कर लीजिएगा सारी चीज़ें। फर्स्ट ग्रीन होनी चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट फॉर्मेशन जो हमने ब-, बना दी वो सेकंड कैंडल चाहे ग्रीन हो चाहे रेड, बस उसके अंदर रिजेक्शन होना चाहिए। अच्छा, रिजेक्शन होना किस साइड से है? ये रिजेक्शन होगा अप साइड से, क्योंकि फर्स्ट वाली कैंडल जो हुई, जो, अ, मेरी जो ग्रीन वाली कैंडल है, फर्स्ट वाली कैंडल अगर ग्रीन है तो जो सेकंड वाली कैंडल का रिजेक्शन है वो अप साइड की तरफ होना चाहिए लोअर टाइम फ्रेम पर। एक तरह की आप पिन बार मान लो, तो ये पिन बार ऊपर की तरफ होगी। अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि इस पिन बार की ओपनिंग और क्लोजिंग हमारी फर्स्ट वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही हो, ये बाहर भी हो सकती है। इस कलर का कैंडल कुछ भी हो सकता है। इस तरह से अगर कोई फॉर्मेशन बनी, हम अभी के लिए चलो मान लेते हैं इसको कि इसका कलर जो हमारी सेकंड वाली कैंडल्स का कलर है मेरा ग्रीन, कोई वैल्यू कलर की नहीं है, बस हमें अप साइड से रिजेक्शन चाहिए। रिजेक्शन क्यों? क्योंकि ये एक तरह का सेल दिखाता है हमको, एक बियरिश पॉइंट्स दिखाते हैं, बियरिश मूव दिखाता है। सेल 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 सेल। अब क्या होगा, सेकंड वाली कैंडल हमें चाहिए रेड या एक बेरिश कैंडल, तो फर्स्ट कैंडल शुड बी, ये थर्ड कैंडल शुड बी रेड। एक चीज देखिए, दोनों ही में हमने नहीं लिखी, जो फोर्थ अपना, अ, अ, कंडीशन है। फोर्थ कंडीशन ये कहती है इस फॉर्मेशन की कि जो सेकंड वाली हमारी कैंडल है, सेकंड वाली कैंडल, सॉरी थर्ड वाली जो कैंडल है, इसकी जो क्लोजिंग है मिनिमम हमारी सेकंड वाली कैंडल की रेंज के अंदर होनी चाहिए, सेकंड वाली कैंडल की रेंज के अंदर मिनिमम इतना ही होगा। अब दूसरा, ये पूरी फॉर्मेशन समझ में आई ना, जो इसकी क्लोजिंग है मिनिमम हमें सेकंड वाली कैंडल की रेंज के नीचे चाहिए, और एक दो और ये तीन, तीन कैंडल से मिलकर के पूरी फॉर्मेशन रेडी हो गई अपनी। अब आप देख लेना कहीं पर भी अगर आपको ये तीन कैंडल्स एक साथ दिखें, दस में से सात बार वो, अ, ब-, ब-, कैंडल आपको स्विंग तक पहुंचा देंगे। स्विंग अगर हमें मार्क करना तो फिर हम स्विंग ही मार्क कर लेना, ये इन्फॉर्मेशन का क्या है, जरूरी है। जब हम यहाँ पर लिख रहे हैं कि formation, uh, are not supreme, our levels are supreme, मतलब कि स्विंग्स सुप्रीम होते हैं, तो सीधे स्विंग मार्क कर लो। ये फॉर्मेशन को क्या मार्क करने में है, देखो ये फॉर्मेशंस कहीं पर बन चुकी हैं, आप मार्क कर लोगे। अब मान लो लाइव मार्केट में हम लोग काम कर रहे हैं, तो स-, अगर लाइव मार्केट में काम करते हुए ये फॉर्मेशन हमें दिखाई पड़ी तो सबसे ज़्यादा चांस है ना, क्योंकि ये फॉर्मेशन बनी हुई है, तो मे बी चांस है कि ये फॉर्मेशन हमें एक स्विंग क्रिएट करके दे दे। क्या इसके बिहाफ पर हम लोग अपना रिस्क बढ़ा सकते हैं, सॉरी रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा चांस अगर ये फॉर्मेशन बनी तो स्विंग क्रिएट हो सकता है, समझ रहे हैं ना। इस वजह से इन फॉर्मेशंस को पढ़ना ज़रूरी है। अभी इसके और भी पार्ट्स आएंगे, ये तो हमने आपको सिर्फ पहला और ये दूसरा बता दिया। दूसरे में क्या है, first candle should be red, first candle should be, second candle चाहे जैसी भी हो, ग्रीन हो रेड हो, कोई मतलब नहीं उसका, बस हमें डाउन साइड से रिजेक्शंस चाहिए, ठीक है। तो ये हमने बना दी एक बुलिश कैंडल, और इसके बाद में क्योंकि सेकंड कैंडल मेरी बुलिश है तो थर्ड कैंडल भी बुलिश होनी चाहिए। और जो क्लोजिंग है इस वाली कैंडल की, जो क्लोजिंग है थर्ड वाली कैंडल की ना, ये सेकंड वाली कैंडल के ऊपर होनी चाहिए, ठीक। ये स्विंग्स क्रिएट कर देते हैं, क्लियर ना। ओके, अब एक, एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। देखो ये फॉर्मेशन जो हमने लिखी है ना, ये टोटल तीन तरह की होती हैं। एक तो होगी अपनी, दूसरी होगी वीक, तीसरी होगी स्टैंडर्ड वीक स्ट्रॉन्ग, या वीक स्टैंडर्ड स्ट्रॉन्ग। ये वीक स्टैंडर्ड और स्ट्रॉन्ग का क्या सेंस है? ये जो फॉर्मेशन अभी हमने आपके सामने ड्रॉ की है और ये जो नियम लिखे हैं, ये जो कैंडल की फॉर्मेट्स हमने लिखे हुए हैं, विच इज स्टैंडर्ड, ये स्टैंडर्ड फॉर्मेशन है। वीक फॉर्मेशन कैसी होती है? वीक फॉर्मेशन हम ड्रॉ कर रहे हैं बट इसका यूज़ कभी नहीं करते। इसको पहचानेंगे कैसे, कौन सी फॉर्मेशन है जिसका हम यूज़ नहीं करते? देखो जैसे फर्स्ट कैंडल हमारी ग्रीन बनी, सेकंड कैंडल कैसी होनी चाहिए, रिजेक्शन के साथ में, ओके ये बन गई। ये दो तो कंपलसरी हैं, ये दो कैंडल स्टैंडर्ड वीक स्ट्रॉन्ग, इन दोनों ही कैंडल्स में से दो कैंडल हमारी कंपलसरी हैं। ये तीन जो थ्री टाइप ऑफ फॉर्मेशन है, तीनों ही टाइप, तीनों ही फॉर्मेशन में दो कैंडल कंपलसरी है। तीन तीसरी वाली जो कैंडल फॉर्म होती है ना, वो डिफाइन कर देती है इनको कि ये कैसी है। तो वीक फॉर्मेशन पता, पता है कैसी होती है। वीक फॉर्मेशन जो होगी ना, वो सेकंड वाली कैंडल के बाहर निकल ही नहीं पाएगी। कलर ब्लैक रहेगा लेकिन पूरी तरह से वो हमारी सेकंड वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही रह जाती है, वो इसके नीचे नहीं निकल पाती। ऊपर भले चली जाए, जाए तो जाए, मतलब नहीं हमको, लेकिन ये इसका लो नहीं तोड़ पाती। लो नहीं तोड़ पाने की वजह से ये फॉर्मेशन मेरी इनवैलिड हो जाती है। इनवैलिड नहीं बोलेंगे, ये वीक हो जाती है। और वीक फॉर्मेशन का यूज़ हम लोग कभी नहीं करते। या फिर इसका जस्ट अपोजिट आप ले लो, ये वाली, एक ये सेकंड कैंडल में क्या चाहिए हमें, रिजेक्शन चाहिए, एक बुलिश कैंडल चाहिए। बुलिश कैंडल के बाद में जैसे थर्ड कैंडल बने, देख लो आप क्या सेकंड वाली कैंडल की रेंज के बाहर प्राइस गया भी है या नहीं गया है। अगर नहीं गया तो ये फॉर्मेशन इनवैलिड, इसको छोड़ दो तुरंत। दो फॉर्मेशन हो गई, स्टैंडर्ड, ये वीक। अब ये स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन कैसी होती है? स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन सेम सेम यही रहेगा जो यहाँ पर हमने लिखा हुआ है ना, सारी चीजें यही रहेंगी। एक ग्रीन, इसके बाद में सेकंड कैंडल मेरी रिजेक्शन के साथ ये बन गई। आप याद रखना स्टैंडर्ड फॉर्मेशन जो हो, सॉरी स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन जो होगी वो हमेशा फर्स्ट वाली कैंडल को ब्रेक करके नीचे की तरफ जाती है। यहाँ पर आपको विक भी मिलेगी, यहाँ पर प्रॉपर हमें क्लोजिंग भी मिल सकती है। दोनों में से कुछ भी हो सकता है और दोनों में कुछ भी हो गया ये वैलिड है, अपने लिए भी वैलिड है। जैसे प्राइस नीचे की तरफ निकले ना, या तो क्लोजिंग आप देख लो, या अगर क्लोजिंग नहीं है विक भी निकल रही तो ये वैलिड है। फर्स्ट वाली कैंडल ये, और ठीक ये थ्री टाइप ऑफ फॉर्मेशन सभी हमने आपको बताई, एक दो, इन तीनों ही फॉर्मेशन का यूज हम लोग स्विंग आइडेंटिफाई करने के लिए करेंगे एंड लोअर टाइम फ्रेम्स पर रीडिंग करने के लिए करेंगे। अभी इसका हम आपको दिखाएंगे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देखेंगे और इसके बाद में नेक्स्ट वीक जिस तरह से इस वीक आपने किया था कि सेम फॉर्मेशंस, इसकी हमें करनी है प्रैक्टिस लाइव मार्केट में। लेवल स्ट्रॉ करो, लेवल स्ट्रॉ करने के बाद में जब जब प्राइस हमारा उस लेवल पर आए, जैसे प्राइस उस लेवल पर, पर आएगा, हम अपने प्राइस को ऑब्जर्व करना स्टार्ट करेंगे। जितनी भी फॉर्मेशन अभी तक हमने आपको बताई हैं 915 325 को ऐड करके ये वाली और 925 3 915 325, उसमें भी हमने यही कहा था कि जैसे ही प्राइस आपका आपके लेवल पर आए ना, आप देखो, आप उसको ऑब्जर्व करो कि प्राइस आपका आपके लेवल पर आकर के करता क्या है, कैसे रिएक्ट करता है। और यही अपना काम है। हमें हर अपनी फॉर्मेशन से एक एक करके जो भी फॉर्मेशन हम बता रहे हैं ना, अपनी फॉर्मेशन से हमें रूबरू होना है, उसको जितनी हो सके उसकी प्रैक्टिस करते जाना है और काम सारी फॉर्मेशन का है कि सही जगह पर पहुंचाना। आप एरिया निकाल लोगे, काउंट कर लोगे और उस देखोगे लेवल पर प्राइस किस तरह से प्राइस एक्शन शो कर रहा है। ये हमें हेल्प करता है ट्रेड्स करने में, है ना। अभी हम सब करते हैं रिमूव। कोई भी स्टॉक जैसे बजाज ऑटो है ना, हम इसको अभी डेली टाइम फ्रेम पर फिलहाल ये जो फॉर्मेशन में बताई लोअर टाइम फ्रेम की फाइव मिनट पर इसका यूज किया जाएगा। अब यहाँ पर देखो जैसे एक, दो और ये तीन, क्या ये फॉर्मेशन वैलिड है अपनी? फर्स्ट वाली तो रेड है, सेकंड वाली ग्रीन है, ये वाली भी ग्रीन होनी चाहिए अप साइड की तरफ, कलर इसका रेड निकल गया, ये फॉर्मेशन इनवैलिड हो गई सिर्फ इस कलर की कैंडल, कैंडल के कलर की वजह से इनवैलिड फॉर्मेशन है, बट पूरी तरह से फॉर्मेशन हमारी एक स्विंग क्रिएट करके दे रही है। ये बहुत स्ट्रांग फॉर्मेशन होती है। अभी हमने कहा ना लोअर टाइम फ्रेम पर इसका यूज़ करेंगे, प्रैक्टिस जब तक करना है इसकी ना लोअर टाइम फ्रेम पर करना है, लेकिन ये बात हमेशा अपने दिमाग में एक कोने में डाल के रखिएगा कि हायर टाइम फ्रेम पर भी इनका यूज़ होता है। जितना हायर टाइम फ्रेम, जितना बड़ा टाइम फ्रेम, उतना ही स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन होगी। उठा लीजिए, ये देखिए यहाँ पर भी बनी एक दो तीन, एक दो तीन। हम कुछ नहीं करके हम सिर्फ इसका स्विंग मार्क कर लेंगे, सिर्फ इस स्विंग के पास के मूव्स, इसने सपोर्ट क्रिएट किया, सपोर्ट क्रिएट किया, प्राइस ऊपर चला गया नीचे चला गया, मतलब नहीं है उससे। हालांकि इस तरह के जो प्राइस एक्शंस होंगे जब ट्रेड करने जाएंगे तो बहुत कॉम्प्लिकेशंस पैदा करते हैं। अभी ये सब नहीं देखना है कि प्राइस ने क्या किया, ये तो ऊपर भी चला गया नीचे नहीं। यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, सिर्फ फॉर्मेशंस को फाइंड आउट, फाइंड आउट करो। एक दो तीन, फर्स्ट कैंडल हमारी ग्रीन, यहाँ पर मिला रिजेक्शन, और थर्ड कैंडल मेरी रेड, थर्ड रेड ही होगी, आई मार्क कर लो। ये आपको स्विंग क्रिएट करके देगा, इसका काम ही है स्विंग्स को क्रिएट करके देना। ये देखिए एक दो कॉन्टिन्यूएशंस में है, सिर्फ स्विंग मार्क कर लो आप, इसने एक स्विंग क्रिएट करके दिया। अच्छा, मार्किंग करने के पॉइंट्स कौन कौन से होंगे? हम लोग हाइज एंड लोस दोनों मार्क करते हैं, किसी भी फॉर्मेशन का हाई भी मार्क करते हैं लो भी मार्क करते हैं, डिपेंड करता है उस सिचुएशन में कि करना क्या है। हाइज भी इंपॉर्टेंट होता है और लो भी इंपॉर्टेंट होता है। ये चीज़ हम एक चैप्टर आप लोगों के साथ शेयर करेंगे डबल बुलिश और डबल बेरिश का, वो अभी नहीं, वो हम शेयर करेंगे आपको कुछ दिन के बाद। नहीं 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 नहीं, एक सेकंड रुकिए, अभी आपको तो हमें इसे देना होगा twenty third March, twenty third March group में जितने भी लोग हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीक मंडे को, मंडे की शाम तक या मंगलवार की सुबह तक हम ग्रुप में इन्फॉर्म कर देंगे। याद रखिएगा twenty third March, twenty third March में जितने भी लोग हैं आप लोगों को हम नौ वीडियो शेयर करेंगे। पूरा ऐप है, उस ऐप के अंदर जितने वीडियो नौ है, नौ से ज़्यादा शायद वीडियोस हैं, उन वीडियोस को आप देखोगे, वीडियोस को कैसे क्या देखना है ये चीज़ हम बता देंगे आपको, ग्रुप में इन्फॉर्म कर देंगे, उस तरह से आप वीडियो देखोगे। वो तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों तक हमें पहुंचानी थी कि ट्वेंटी थर्ड मार्च के जितने भी लोग हैं सभी लोगों को नेक्स्ट वीक हम पूरा सिलेबस शेयर कर देंगे और आप अब नेक्स्ट वीक से उस सिलेबस को पढ़ने में लग जाओगे। कल से एग्जैक्ट इक्कीस दिन के बाद हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूशन स्टार्ट करेंगे, ट्वेंटी थर्ड मार्च। बाकी लोग नहीं, जो ट्वेंटी थर्ड मार्च में नहीं है वो लोग नहीं। सिक्स अप्रैल वाले बैच में जितने भी लोग हैं उन लोगों का ट्रेड एग्जीक्यूशन नहीं होगा, अभी टाइम है, अभी दो हफ्ते बाद या एक या सॉरी ट्रेड एग्जीक्यूशन हम बता रहे हैं, सिलेबस जो है वो दो हफ्ते बाद ही हम प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पर हम लोग थे फॉर्मेशंस पर, और कोई ले लीजिए। और डे की फर्स्ट फॉर्मेशन ही उठाइएगा, फर्स्ट फॉर्मेशन के बन जाने के बाद में जो दूसरी फॉर्मेशन बनेगी हमें वो नहीं चाहिए। यहाँ कहीं नहीं, कहीं नहीं, कहीं नहीं, कहीं नहीं, कहीं नहीं।
यहाँ पर देखो ग्रीन रेड ग्रीन रेड, ये स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन है। फर्स्ट वाली कैंडल की रेंज के नीचे की तरफ क्लोजिंग की इसने, मार्क करो। आगे क्या होगा क्या नहीं होगा, प्राइस ने अप साइड की तरफ ब्रेकआउट दिखाया, डाउन साइड की तरफ गिराया, ब्रेकआउट दिखाया, हो जाने दो, मतलब नहीं, उससे फर्क नहीं पड़ता। हमें सिर्फ ये चाहिए कि क्या हम लोग इस लेवल को, इस फॉर्मेशन को पहचान पा रहे हैं और ड्रॉ कर पा रहे हैं या नहीं। बाकी मार्केट को जो करना हो करने दो, आपको बहुत अच्छे अच्छे मूव्स मिलेंगे इस लेवल से। उन मूव्स के ऊपर बिल्कुल भी प्रभावित मत हो जाना उससे। अच्छा मूव मिलेगा उससे प्रभावित हो जाओगे, तो जो बुरे मूव होंगे उससे फिर और बहुत ज़्यादा आप डिमोटिवेट हो जाओगे। तो अभी मूव्स कैसे हो रहे हैं हमें उससे मतलब नहीं है। लेवल के पास में प्राइस के हो रहे मूवमेंट्स को बस हमें वॉच करते रहना, वो देखना है। देखो किस तरह से प्राइस पूरे दिन के जो मूव्स, मूव्स हैं उसको कैसे डिफाइन कर देता है, सिर्फ इतना काम करना। अब हम समअप करेंगे इसको। लास्ट वीक हमने आपको पढ़ाया था 9 15 325 और ये पढ़ाया हमने बुलिश स्टॉप बेरिश स्टॉप में, इसको नोट कर लेना है। 9 15 325 की प्रैक्टिस बिल्कुल वैसे ही चलेगी। आज जो चीज़ हमने पढ़ा है उसकी भी प्रैक्टिस, दोनों सब्जेक्ट्स की प्रैक्टिस आप करोगे। बाकी ट्वेंटी थर्ड मार्च के बैच में जितने भी लोग हैं आप लोग इन दोनों चैप्टर्स की भी प्रैक्टिस करोगे। बाकी नेक्स्ट वीक आप लोगों को हम वीडियोस शेयर करेंगे, तो उन वीडियोस का वेट करना। वो वीडियोस जैसे हम शेयर कर देंगे ग्रुप में, हम आपको कर देंगे इन्फॉर्म, तो वो वीडियोस भी देखे जाएंगे। 21 दिन तक हम लोग वो वीडियोस देखेंगे। रीजन कर लीजिए फिर भरत, आइए रीजन कर लीजिए, एक सेशन और ले लेते हैं।